दवाइयों की जानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जैन एजुकेशन चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए दवाइयों की जानकारी सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जैन एजुकेशन पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं tacrolimus ointment के बारे में। इस tacrolimus ointment के क्या उपयोग हैं पूरी डिटेल से हम बात करने वाले हैं। कौन-कौन से बीमारी को ये ठीक करती है। Tacroz forte ointment, ये इस ऑइंटमेंट का ब्रांड नेम है और इसको ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। Tacrolimus ointment 0.1% weight by weight ये इसका कंटेंट है। इसके अंदर tacrolimus जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है ये 0.1% है जो कि सॉलिड है और इस ऑइंटमेंट का बेस वो भी सॉलिड है। इस Tacroz forte ointment के बारे में हम बात करने वाले हैं, इसके क्या उपयोग हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में। tacrolimus ointment कौन-कौन से बीमारी के उपचार में यूज़ होती है। मेनली इसका उपयोग जो है स्किन की समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है, क्योंकि हम ऑइंटमेंट के बारे में बात कर रहे हैं तो ये स्किन की समस्याओं को दूर करती है। ये इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग हैं जो कि स्किन की समस्याओं को दूर करती है, जैसे कि एटोपिक डर्मेटाइटिस। एटोपिक डर्मेटाइटिस यानी स्किन पर, चेहरे पर सफ़ेद दाग हो जाते हैं तो उन सफ़ेद दाग की समस्या को ये दूर करती है। इसके अलावा टी सेल मीडिएटेड जो भी डिजीज़ हैं स्किन से रिलेटेड, जैसे कि एक्जिमा होना, सोराइसिस की प्रॉब्लम होना, इन सारी समस्याओं को ये दूर करती हैं। तो मेनली इसका उपयोग एटोपिक डर्मेटाइटिस यानी स्किन पर सफ़ेद दाग की समस्या, सफ़ेद दाग धब्बे की समस्या को ये दूर करती है। एक्जिमा के अंदर क्या होता है, स्किन पर रेडनेस हो जाती है, इरिटेशन होने लगता है, इन समस्या को ये जो ऑइंटमेंट है ये दूर करती है। ये ऑइंटमेंट क्या करती है, स्किन का जो डिफेंस सिस्टम होता है, डिफेंस मैकेनिज्म होता है या फिर इम्यून सिस्टम होता है, उसको ये कम कर देती है, डिक्रीज़ कर देती है, जिसके कारण क्या होगा, स्किन के ऊपर जो भी एलर्जिक रिएक्शन होती है वो डिक्रीज़ हो जाएगी और इस तरीके से ये एक्जिमा से रिलीव प्रोवाइड कराती है। tacrolimus जो दवाई है, ड्रग है, ये कैल्सीन्यूरिन इनहिबिटर की क्लास के अंदर आती है, यानी ऐसी दवाइयाँ जो कैल्सीन्यूरिन इनहिबिटर होती हैं उस क्लास की कैटेगरी के अंदर ये tacrolimus आती है और ये टॉपिकल एजेंट है। आप इसको एक्सटर्नली अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पर भी आ, जो समस्या है, एक्जिमा की समस्या है, सोराइसिस की समस्या है या फिर सफ़ेद दाग की समस्या है, वहाँ पर इसको आप एक्सटर्नली अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं इसके स्टोरेज कंडीशन के बारे में, तो इसको रूम टेम्परेचर पर ही जो है स्टोर करके रखना है, लाइट से बचा के रखना है और मॉइस्चर से बचा के रखना है, क्योंकि ये जो दवाई है, ये जो ड्रग है, ये लाइट सेंसिटिव है, ठीक है, तो इसको जो है लाइट से बचा के रखना है और इसका उपयोग। और दोस्तों सबसे पहले मैं एक ही बात कहना चाहूँगा अभी भी कि आप कोई भी दवाई बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें, एक बार डॉक्टर की सलाह और प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही कोई भी दवाई का उपयोग करें। ये दवाई इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग है जो कि इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर देती है कुछ देर के लिए, कुछ टाइम के लिए इम्यून सिस्टम को ये सप्रेस कर देती है। और जो टी सेल मीडिएटेड डिजीज़ होते हैं, एक्जिमा, सोराइसिस, उन सारी समस्याओं के ट्रीटमेंट में इसका उपयोग होता है। अब बात करते हैं इस ऑइंटमेंट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। अगर आपको कोई भी ऐसे साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लीजिए। इसकी वजह से बर्निंग सेंसेशन हो सकता है, ईचिंग हो सकती है स्किन पर, और भी कोई दूसरे साइड इफ़ेक्ट अगर आपको देखने को मिले तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लीजिए। तो दोस्तों आज हमने बात किया tacrolimus ointment के बारे में, इसके उपयोग के बारे में। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.